नवस्कार मानिय अर्टेश महोदाए सयुंत राष्ट महासभा के 74 सत्र को 130 करोड भारतियों की तरफ से संभोधित करना मेरे लिए गवरव का अवसर है यह अवसर इसलिए भी विशेश है क्योंकि इस वर्ष पूरा विश्व महत्मा गांधी की 150 वी जेंती मना रहा है सत्य वरहिंसा का उनका संदेश विश्व की शांती प्रगती और विकास के लिए आज भी प्रासंगीक है अध्यक्ष महोदाएं इस वर्ष दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव हुआ दुनिया के सबसे बड़े लोक्तत्रब है दुनिया में सबसे ज़्यादा लोकों ने वोट दे कर मुझे और मेरी सरकार को पहले से ज़्यादा मजबूत जनादेश दिया और इस जनादेश की वज़़ से ही आज फिर मैं यहाँ आप सब के बीच हूँ लेकिन इस जनादेश से निकला संदेश इससे भी ज़्यादा बड़ा है ज़्यादा व्यापक है और ज़्यादा प्रेरक है अध्यक्ष महोद आए जब एक विकासिल देश दुनिया का सबसे बड़ा स्वच्छता भ्यान सफलता पूर्वक संपन्न करता है पांच साल में ग्यारा करोड से ज़्यादा सावचालाय बनाकर अपने देशवाचियों को देता है तो उसके साथ बनी व्यवस्ताएं पूरी दुनिया को एक प्रेरक संदेश देती है जब एक विकासिल देश दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एश्वान स्कीम सफलता पूर्वक चलाता है पचास करोड लोगों को हर साल पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविधा देता है तो उसके साथ बनी सम्वेदंसिल व्यवस्ताएं पूरी दुनिया को एक नया मार्ग दिखाती है जब एक विकांसिल देश दुनिया का सबसे बड़ा फैनांसिल इंक्लूजन कारकम सफलता पूर्वक चलाता है सिर्फ पांच साल में 37 करोड से जादा गरीबों के बैंक खाते खोलता है तो उसके साथ बनी विवस्ताएं पूरी दुनिया के गरीबों में एक विश्वास पैदा करती है जब एक विकांसिल देश अपने नागरिकों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा डिजिटल आइडेंटिपिकेशन प्रोग्रेम चलाता है उनको बायोमेट्रिक पहचान देता है उनका हक पक्का करता है प्रश्टाचार को रोक कर करीब बीस बिलियन डॉलर से ज़्यादा बचाता है तो उसके साथ बनी आधुनिक ववस्ताएं पूरी दुनिया के लिए एक नई उम्मीद बन करके आती है अध्यक्ष महोदय मैंने यहां आते वक्त सयुक्तर राज की इमारत की दिवार पर पड़ा नो मौर सिंगल यूज प्लास्टिक मुझे इस सभा को बताते हुए खुशी हो रही है कि आज जब मैं आपको संबोधित कर रहा हम तब इस वक्त आज भी हम पूरे भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए एक बड़ा अभ्यान चला रहे है आने वाले पांच वर्सों में हम जल सवरक्षन को बढ़ावा देने के साथ ही पंद्रा करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोडने वाले है आने वाले पांच वर्सों में हम अपने दूर दराज के गावों में सबा लाग किलोमिटर से ज़्यादा नई सडके बनाने जा रहे हैं वर्स ट्वेंटी ट्वेंटी टू जब भारत अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्स का पर्व मनाएगा तब तक हम गरीबों के लिए दो करोड और घरों का निर्मान करने वाले हैं विश्वने बले ही टीबी से मुक्ती के लिए वर्स ट्वेंटी थर्टी तक का समय रखा हूँ लेकिन हम दो हजार पचीस तक भारत को टीबी मुक्त करने के लिए काम कर रहे हैं सवाल ये है कि आखिर ये सब हम कैसे कर पा रहे हैं आखिर नए भारत में बढ़लाव तेजी से कैसे आ रहा है अध्यक्ष महोदय भारत हजारों वर्स पुरानी एक महान संस्कृती है जिसकी अपनी जीवन परंपराएं हैं जो वैश्विक सपनों को अपने में समेटे हुए हैं हमारे संस्कार हमारी संस्कृती जीव में शीव देखती हैं इसलिए हमारा प्रान तत्व है कि जन भागीदारी से जन कल्यान और ये जन कल्यान भी सिरफ भारत के लिए नहीं जग कल्यान के लिए हो जन कल्यान से जग कल्यान और तभी तो हमारी प्रेरणा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और ये सिर्फ भारत की सिमाओं में सिमित नहीं है हमारा परिश्रम न तो दयाभाव है और नहीं दिखावा ये सिर्फ और सिर्फ कर्तव्य भाव से प्रेरीथ है हमारे प्रेयास एक सो तीस करोड भारतियों को केंदर में रखकर हो रहे हैं लेकिन ये प्रेयास जिन सपनों के लिए हो रहे हैं वो सारे विश्व के हैं हर देश के हैं हर समाज के हैं प्रेयास हमारे हैं परणाम सभी के लिए हैं सारे संसार के लिए हैं मेरा ए विश्वास दिनों दिन तब और भी द्रढ हो जाता है जब मैं उन देशों के बारे में सोचता हूँ जो विकास की यात्रा में भारत की तरह ही अपने अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं जब मैं उन देशों के सुख दुख सुनता हूँ, उनके सपनों से परिचीत होता हूँ तब मेरा ये संकल्प और भी पक्का हो जाता है कि मैं अपने देश का विकास और भी तेज गती से करूँ जिससे भारत के अनुभाव उन देशों को भी काम आ सके अध्यक्ष महोदय आज से तीन हजार वर्ष पुर्व भारत के महान कभी कणियन पुंगुन ड्रनार उन्होंने विश्वकी प्राचिन्तम भाषा तमील में कहा था यादम उरे यावरुम केडीर यानि हम सभी स्थानों के लिए अपने पन का भाव रखते हैं और सभी लोग हमारे अपने हैं और यह तीन हजार साल पहले की बात कर रहा हूँ देश की सिमाओं से परे अपनत्व की यही भावना भारत भूमी की विशेष्ता है भारत ने बीते पांच वर्षों में सदियों से चली आ रही विश्व बंधुत्व और विश्व कल्यान की उसमहान परंपरा को मजबूत करने का काम किया है जो सयुक्तर रास की स्थापना का भी दे रही है भारत जिन विशों को उठा रहा है जिन नए बैश्विक मंचों के निर्मान के लिए भारत आगे आया है उसका आधार बैश्विक चनवतियां है बैश्विक विशे है और गंबीर समस्याओं के समाधान का सामुहिक प्रयास है अध्यक्ष महोदय अगर इतिहास और पैर केपिटा एमिशन के नजरे से देखें तो ग्लोबल वार्मिंग में भारत का योगदान बहुत ही कम रहा है लेकिन इसके समाधान के लिए कदम उठाने वालों में भारत एक अगरणी देश है एक और तो हम भारत में चार सो पचास गिगावोट रिन्योबल एनर्जी के लक्ष पर काम कर रहे हैं वहीं दूसरी ओर हमने इंटरनेशनल सोलार अलाइंस थाबिद करने की पहल भी की है ग्लोबल वार्मिंग का एक प्रभाव ये भी है कि नेचरल डिजास्टर की संख्या और उनकी तिवरता तो बढ़ती ही जा रही है उनका दाइरा और उनके नए नए स्वरूब भी सामने आ रहे है इस स्थीती को देखते हुए ही भारत में कोईलेशन फॉर डिजास्टर रेजिलियंट इंफरस्ट्रक्टर सी डी आर आई बनाने की पहल की है दुनिया के देशों को इससे जोड़ने के लिए मैं निमंत्रन देता हूं इससे ऐसे इंफरस्ट्रक्टर बनाने में मदद मिलेगी जिन पर प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव कम से कम होगा अध्यक्ष महोदाए यूएन पिस्किपिंग मिशन्स में सबसे बड़ा बलिदान अगर किसी देश ने दिया है तो वो देश भारत है हम उस देश के वासी हैं जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं शान्ती का संदेश दिया है और इसलिए हमारी आवाज में आतंक के खिलाब दुनिया को सतर्क करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है आतंक के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती है जिनके आधार पर युएन का जन्म हुआ है और इसलिए मानवता की खातिर आतंक के खिलाप पूरे विश्वका एक मत होना एक जुट होना मैं अनिवारिय समझता हूं अध्यक्ष महोदय आज विश्वका स्वरू बदल रहा है 21 सदी की आधुनिक टेकनलोजी समाज जीवन नीजी जीवन अर्थववस्ता सुरक्षा कनेक्टिविटी और अंतराष्ट्य सबंधों में सामोहिग परिवर्तन ला रही है इन परिश्थितियों में एक बिखरी वही दुनिया किसी के हित में नहीं है ना ही हम सभी के पास अपनी अपनी सीमाओं के भीतर सीमट जाने का विकल्प है इस नए दौर में हमें मल्टि लेटरलिजम और सयुक्त राष्ट को नई शक्ती नई दिशा देनी ही होगी अध्यक्षम होदाए सबा सो साल पहले भारत के महान अध्यात्मिक गुरू स्वामी विवेकानन जी ने अमेरिका में शिकागों में वर्ल पार्लेमेंट और रिलीजन के दवरान विश्व को एक संदेश दिया था ये संदेश था हार्मनी एंड पीस एंड नौट डिसेंशन विश्व के सबसे बड़े लोक्तंत्र का आज भी अंतर राष्टिय समुदाय के लिए यही संदेश है हार्मनी एंड पीस भर बहुद भर्नेवर शओड दिया साथ है अजयो प्रिमीनिस्ट को सबस्क्याल थी कि एगे लग्या संदेश भाश्व एंड़े निनिस्फ्या प्या कि एंड का को एंपया था इंटी